हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel LKB study channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लाए POLYTECHNIC GTI maths का चैप्टर टेंथ का Part -1। हम आज कौन सा चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं? चैप्टर टेंथ, जिसका नाम क्या? प्रतिशतता। चलिए स्टार्ट करते हैं इस पर क्वेश्चंस करना। क्वेश्चन वन क्या है हमारा? क्वेश्चन वन है पैंतीस का कितने प्रतिशत चौदह होगा, और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हम क्या करेंगे, हम मान लेंगे कि पैंतीस का एक्स प्रतिशत चौदह होगा। हमसे क्या पूछा था? हमसे पूछा था कि पैंतीस का कितने प्रतिशत चौदह होगा, तो हमने मान लिया कि पैंतीस का एक्स प्रतिशत कितना होगा, चौदह होगा। तो अब हमें किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, एक्स की करनी है। तो पैंतीस हमारा ऐसे ही, इस का की जगह क्या आ जाएगा, गुणा ये एक्स ऐसे ही। अब ये जब PERCENTAGE का हमारा साइन हटेगा तो बटे में क्या आ जाएगा, सौ, इक्वल टू क्या है, फोर्टीन। अब ये पैंतीस हमारा पाँच से कितनी बार में कटेगा, सात बार में, और ये सौ कितनी बार में, बीस बार में। सात की एक्स में गुणा होगी तो कितना हो जाएगा, सात एक्स बटे बीस बराबर कितना है, चौदह। चौदह के बटे में क्या मान ले रहे हैं, एक, और क्या कर दे रहे हैं, तिरछी गुणा। सात की एक, सात एक्स की एक में होगी तो सात एक्स बराबर बीस की जब चौदह में होगी तो क्या होगा हमारा, बीस की चौदह में होगी तो हमारी दो सौ अस्सी। अब एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से, दो सौ अस्सी बटे सात, सात से अट्ठाईस को हम काट देंगे चार बार में, तो एक्स बराबर कितना आ गया, चालीस आ गया। यानी कि पैंतीस का चालीस प्रतिशत कितना होगा हमारा, चौदह होगा। तो जो क्वेश्चन नंबर वन है इसका जो ऑप्शन नंबर डी है वो हमारा क्या होगा, right answer. Question number two, question number two क्या है, तीन का दस परसेंट बराबर है, यानी कि हमें ये बताना है कि तीस का दस परसेंट क्या होगा। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से किसी एक राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो तीन का दस परसेंट हमसे पूछ रहे हैं, तो तीन तो ऐसे ही का की जगह क्या आएगा, गुणा। अब ये जो प्रतिशत का हमारा जब ये प्रतिशत हटेगा तो इस दस के बटे में क्या आ जाएगा, सौ आ जाएगा। अब इस जीरो से एक जीरो कैंसिल, तीन की एक में गुणा होगी, तीन बटे क्या दस। यहाँ जब एक जीरो हमारा कटेगा तो पॉइंट यहाँ से यहाँ आ जाएगा, तो जीरो पॉइंट थ्री हमारा आंसर। तो तीन का दस परसेंट कितना होगा, जीरो पॉइंट थ्री। तो ये जो क्वेश्चन नंबर टू है इसका जो ऑप्शन नंबर बी है वो हमारा क्या होगा, right answer. Question number three, question number three क्या हमारा, दशमलव में व्यक्त करने पर दो सौ परसेंट बराबर है। यानी कि हमें ये जो दो सौ परसेंट है इसे किसमें बदलना है, दशमलव में बदलना है। और ये जो हमारे चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है हमें। तो हमारे क्या है, दो सौ प्रतिशत है, इसे हमें किसमें बदलना है, दशमलव में। तो ये दो सौ प्रतिशत है, ये जब हमारा प्रतिशत का, ये जब हमारा प्रतिशत हटेगा तो इस दो सौ के बटे में क्या आ जाएगा, सौ आ जाएगा। ये दो जीरो से दो जीरो कट गए, तो हमारे क्या बचा, दो बचा। और इसमें दो तो कोई आंसर है नहीं, तो हम दो के आगे क्या पॉइंट मान सकते हैं और जीरो जीरो मान सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, इसका ऑप्शन नंबर जो ए है वो हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन फोर्थ क्वेश्चन फोर्थ क्या है? निम्नलिखित में से 0.635 के बराबर है। यानी कि ये इसे हमें चेंज करना है किसमें? प्रतिशत में, क्योंकि यहाँ हमारे कितने क्योंकि ये जो चारों ऑप्शन है वो सब प्रतिशत में है। तो ये जो zero point six three five है, ये हमारे किसके बराबर है इन चारों में से, और ये सब क्या हमारे प्रतिशत में है। तो ये हमारे जो zero point six three five है, इसे किससे, इसे हमें किसमें चेंज करना है? प्रतिशत में चेंज करना है। तो प्रतिशत में चेंज करने के लिए हम क्या करते हैं, किसी भी नंबर को अगर हमें प्रतिशत में बदलना है तो उसमें हम क्या कर देते हैं, सौ से गुणा कर देते हैं। जैसे ही सौ से गुणा होती है वो प्रतिशत में बदल जाता है। अब zero point six three five की जब हमारी हंड्रेड में मल्टीप्लाई होगी तो हमारे कितना आ जाएगा? अब इसकी जब हंड्रेड में मल्टीप्लाई होगी, सबसे पहले हम क्या करेंगे, सिक्स थ्री फाइव की सिर्फ वन से मल्टीप्लाई करेंगे। सिक्स थ्री फाइव की सिर्फ वन में, तो सिक्स थ्री फाइव की जब वन में होगी तो हमारा क्या आ जाएगा, सिक्स थ्री फाइव, और इसमें कितने जीरो हैं, दो जीरो, तो हमारे आ जाएंगे दो जीरो। अब ये जो पॉइंट है कहाँ हमारे, तीन के बाद है, तो यहाँ से पॉइंट कहाँ आ जाएगा, तीन के बाद आएगा, तो sixty three point five percent. तो ये जो zero point six three five है वो हम, वो हमारे किसके इक्वल होगा, sixty three point five percent. तो जो क्वेश्चन नंबर फोर है उसका जो ऑप्शन नंबर बी है वो हमारे क्या होगा, right answer. Question number five, question number five क्या है हमारा, बीस का चालीस परसेंट क्या होगा। हमसे क्या पूछ रहे हैं, बीस का चालीस परसेंट क्या होगा, और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो बीस का चालीस प्रतिशत पूछ रहे हैं हमसे, तो ये बीस हमारा ऐसे ही, इस का की जगह हमारा क्या है गुणा, और ये चालीस ऐसे, ये प्रतिशत हटेगा तो चालीस के बटे में क्या आ जाएगा हमारा, सौ आ जाएगा। अब ये एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, दूसरे जीरो दूसरे जीरो से हमारा ये दूसरी जीरो कैंसिल। अब दो की इसमें क्या हो जाएगी, हमारी गुणा हो जाएगी। अब दो की क्या हो जाएगी, चार में गुणा, तो दो चौक कितना हो जाएगा, आठ। तो बीस का चालीस प्रतिशत कितना होगा, आठ होगा। तो जो क्वेश्चन नंबर फाइव उसका जो ऑप्शन नंबर ए है वो हमारे क्या होगा, राइट आंसर। ये क्या हो गया हमारा answer. Question number six, question number six क्या है, पच्चीस पिछहत्तर का कितने प्रतिशत है, और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हम मान लेंगे कि पिछहत्तर का एक्स प्रतिशत, पिछहत्तर का एक्स प्रतिशत हमारा कितना होगा, पच्चीस होगा। अब ये पिछहत्तर तो हमारे ऐसे ही का की जगह क्या है गुणा, एक्स ऐसे ही प्रतिशत हटेगा तो एक्स के बटे में क्या आएगा, हंड्रेड इक्वल टू क्या हमारा ट्वेंटी फाइव। अब इसे हम काट लेंगे, पच्चीस तिया पिछहत्तर, पच्चीस चौक सौ, तीन की एक्स में क्या हो जाएगी गुणा, तो ये क्या हो जाएगा तीन एक्स बटे चार बराबर पच्चीस, पच्चीस के बटे में क्या मान लिया एक। अब हम क्या कर देंगे तिरछी गुणा, तीन एक्स की जब एक में होगी तो तीन एक्स, पच्चीस की जब चार में होगी तो सौ, यहाँ एक्स बराबर कितना हो जाएगा सौ बटा तीन। अब एक्स बराबर, अब सौ को किससे भाग करेंगे तीन को, जब अब कैसे होगी पहले दस में पढ़ेंगे, तीन तिया नौ, एक बचा उतारा जीरो, अब तीन तिया नौ, एक बचा पॉइंट लगा के जीरो बढ़ा है, तीन तिया नौ, एक बचा रहा फिर जीरो, थ्री थ्री ज़ा नाइन फिर से, तो हमारे क्या आ गया तैंतीस दशमलव थ्री थ्री, यानी कि thirty three point three three.
ये आ गया, यानी कि पिछहत्तर का तैतीस पॉइंट थ्री थ्री परसेंट हमारा कितना होगा? पच्चीस होगा। तो ये जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इसका जो ऑप्शन नंबर ए है, वो हमारा क्या होगा? Right answer. Question seven question seven क्या है हमारा? यदि राम की आय श्याम की आय से पच्चीस परसेंट अधिक है, जो राम की आय है वो श्याम की आय से क्या पच्चीस परसेंट अधिक है तो हमें ये बताना है कि श्याम की आय राम की आय से कितने प्रतिशत कम है। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमें ये जो यहाँ से यहाँ तक हमें क्या कहा क्या कहा गया है कि यदि राम की आय श्याम की आय से 25 परसेंट अधिक है, अगर यहाँ अधिक कहा जाएगा तो जो हमारा फॉर्मूला बन जाएगा वो हमारे क्या वो हमारे क्या होगा? आर बटे सौ प्लस आर गुणा सौ। ये हमारा फॉर्मूला होगा। क्या जब यहाँ पर हमसे, यहाँ हमसे क्या कहा जाएगा? अधिक कहा जाएगा। और ये आर की जगह क्या आएगा? ये जो हमारा प्रतिशत दिया है तो आर की जगह कितना आ जाएगा? पच्चीस बटे सौ प्लस इस आर की जगह कितना आएगा? पच्चीस गुणा कितना है? सौ है हमारा। अब पच्चीस बटे सौ प्लस पच्चीस, एक सौ पच्चीस गुणा क्या है हमारा? सौ। अब पच्चीस एकम पच्चीस पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस। पाँच से इसे सौ को कितने बार में काट देंगे? बीस बार में। तो जो श्याम की आय है, राम की आय से कितने प्रतिशत कम है? बीस प्रतिशत कम है। तो ये जो क्वेश्चन नंबर सेवन है, उसका जो ऑप्शन नंबर बी है, वो हमारे क्या होगा? Right answer. Question eight question eight क्या है? यदि चीनी के मूल्य में 25 परसेंट की वृद्धि हो जाए तो खपत तो खपत में कितने प्रतिशत की कमी की जाएगी जिससे खर्च अपरिवर्तित रहे? तो यहाँ हमसे क्या कहा गया? वृद्धि। इससे पहले वाला जो हमारा क्वेश्चन था, यानी क्वेश्चन नंबर सेवन, वहाँ वहाँ यहाँ पर क्या था? अधिक था। क्या था? अधिक। अधिक हो या वृद्धि हो तो हमारा फॉर्मूला क्या होगा? अगर वृद्धि हो रही है तो हमारा जो फॉर्मूला होगा क्या होगा? आर बटे सौ प्लस आर गुणा सौ प्रतिशत। और ये आर की जगह क्या आएगा? ये जो हमारा प्रतिशत दिया है तो पच्चीस बटे पच्चीस बटे सौ प्लस पच्चीस गुणा कितना आ जाएगा यहाँ? सौ। अब पच्चीस, सौ प्लस पच्चीस, एक सौ पच्चीस गुणा कितना है यहाँ? सौ। अब पच्चीस एकम पच्चीस और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस। पाँच से ये बीस की, सौ कितने बार में? बीस बार में हमारा कट जाएगा। तो जो हमारी चीनी चीनी की खपत में कितने प्रतिशत की कमी करनी पड़ेगी? बीस प्रतिशत की कमी करनी पड़ेगी। तो जो क्वेश्चन नंबर एट है, उसका ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या होगा? Right answer. Question number nine, question number nine क्या है हमारा? चाय के मूल्य में 25 परसेंट की कमी होने पर खर्च में कितने प्रतिशत की वृद्धि की जाए कि खर्च अपरिवर्तित रहे। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो चाय के मूल्य में हमारी क्या हो रही कमी हो रही है। अब जब कमी हो रही है तो हमारा फॉर्मूला क्या हो जाएगा? हमारा फॉर्मूला होगा आर बटे सौ माइनस आर, आर बटे सौ माइनस आर गुण और मल्टीप्लाई में क्या? सौ परसेंट। अब क्या होगा? आर की जगह जो हमारी PERCENTAGE दिया, आर की जगह कितना आ जाएगा? पच्चीस बटे सौ माइनस पच्चीस। आर की जगह कितना आ गया यहाँ भी पच्चीस, गुणा कितना आया? सौ। अब पच्चीस ऐसे ही, अब सौ में से जब हमारा पच्चीस जाएगा तो हमारा कितना बचेगा? पिचहत्तर बचेगा, गुणा कितना हमारा? सौ। अब पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस दिया पिचहत्तर। अब इस तीन से सौ को क्या करेंगे? भाग करेंगे। जब तीन से सौ को भाग करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा? तैंतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत। तो हमें खर्च में कितने प्रतिशत की वृद्धि करनी पड़ेगी? तैंतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत की। तो जो क्वेश्चन नंबर नाइन है उसका जो ऑप्शन नंबर बी है वो हमारा क्या होगा? Right answer. Question number ten, question number ten क्या है? एक आयत की लंबाई में दस परसेंट की वृद्धि करने पर तथा चौड़ाई में बीस परसेंट की कमी करने पर क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी होगी? हम क्या कर रहे हैं, एक जो आयत है उसकी लंबाई में दस परसेंट की वृद्धि कर रहे हैं और चौड़ाई में बीस प्रतिशत की कमी कर रहे हैं। तब हमें यह बताना है कि क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कितने प्रतिशत की कमी होगी। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो इसका हमारा एक फॉर्मूला होता है, क्या होता है हमारा? A plus B plus A into B बटे सौ, ये फॉर्मूला होता है। ये जो हमारे दो प्रतिशत दिए हैं इसमें जो पहला प्रतिशत होगा वो हमारा ए का मान होगा और ये जो दूसरा प्रतिशत दिया है वो हमारा बी का मान होगा। अब ए की जगह यहाँ कितना हम रखेंगे दस और बी की जगह कितना रखेंगे बीस। मगर अगर वृद्धि हो रहेगी, अगर वृद्धि होगी तो हम इसे, इसे किसमें लेंगे? धनात्मक लेंगे, यानी कि प्लस का। और कमी होगी तो हम, हम, हम इसे किसे लेंगे? माइनस का। तो पहले हो रही है दस परसेंट, दस प्रतिशत की क्या वृद्धि हो रही है, तो ए की जगह कितना आ जाएगा यहाँ दस। फिर क्या हो रही है, चौड़ाई में बीस प्रतिशत की कमी। अब कमी हो रही है तो ये जो बी की जगह बीस आएगा वो हमारे किसका आएगा? माइनस का आएगा, प्लस ऐसे ही। अब ए की जगह कितना आएगा फिर से दस और यहाँ क्या मल्टीप्लाई। अब बी की जगह कितना आएगा बीस प्रतिशत, बी की वैल्यू कितनी बीस, ए की वैल्यू कितनी है टेन। अब बीस प्रतिशत की कमी हो रही है तो बी की वैल्यू हमें किसमें लेनी है? माइनस में। बटे में क्या हमारा सौ है, तो ये दस माइनस बीस यानी कि ये हमारा ये, ये किसका प्लस का, ये प्लस माइनस माइनस, तो दस में से जब बीस जाएगा हमारा कितना बचेगा माइनस का दस, ये प्लस माइनस कितना हो जाएगा माइनस बीस की दस में होगी मल्टीप्लाई कितना आ जाएगा दो सौ, बटे कितना है सौ। अब सौ से दो सौ कितनी बार में जाएगा दो बार में, माइनस दस माइनस दो। अब माइनस दस माइनस दो हमारा कितना आ गया माइनस बारह। ये माइनस क्या बता रहा है? माइनस बता रहा है कि हमें बारह प्रतिशत की क्या करनी पड़ेगी क्षेत्रफल में, क्षेत्रफल में कमी करनी पड़ेगी। अगर ये हमारा आता क्या प्लस का, तो तब हम क्या कहते हैं कि बारह प्रतिशत की कि हमें क्या करनी पड़ेगी, वृद्धि करनी पड़ेगी। तो जो क्वेश्चन नंबर टेन है उसका जो ऑप्शन नंबर बी है वो हमारे क्या होगा राइट आंसर, यानी कि क्षेत्रफल में बारह प्रतिशत की कमी करनी पड़ेगी।
Question number eleven, question number eleven क्या है? एक लड़के को किसी राशि का तीन सही एक बटा दो प्रतिशत ज्ञात करने के लिए कहा गया। उसने प्रश्न को गलत पढ़कर उस राशि का पाँच सही एक बटा दो प्रतिशत निकाल दिया, तब उसका उत्तर 220 था। सही उत्तर क्या होगा? और ये जो चार ऑप्शन दिए गए इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। अब इसमें हमारी राशि नहीं पता हमें, तो हम मान लेंगे माना वह राशि x है, माना वह राशि क्या x है। अब इस इस राशि x का उससे कहा कि क्या तीन सही एक बटा दो दो प्रतिशत ज्ञात करो, मगर उसने इस राशि का कितने प्रतिशत ज्ञात किया? पाँच सही एक बटा दो प्रतिशत ज्ञात कर दिया उसने गलती से। तो उसने कितना ज्ञात करा? इस राशि x का पाँच सही एक बटा दो प्रतिशत ज्ञात करा और उत्तर कितना आया उसका? 220 आया। अब ये x ऐसी का की जगह क्या आ जाएगा हमारा? का की जगह गुणा। अब ये सही से हम इसे इसे हम सरल भिन्न में बदल देंगे तो दो पंजे दस, दस में एक ऐड होगा कितना हो जाएगा? ग्यारह बटे दो प्रतिशत बराबर कितना है? दो सौ बीस। अब ग्यारह की इसमें क्या होगी मल्टीप्लाई, तो ग्यारह एक्स बटा दो, अभी जो प्रतिशत हटेगा तो बटे में कितना आ जाएगा? सौ आ जाएगा, बराबर कितना है? दो सौ बीस। अब हमारे क्या होगा इसमें? ग्यारह एक्स बटा दो की सौ में होगी गुणा कितना आ जाएगा? दो सौ। बराबर में कितना हमारा? दो सौ बीस। दो सौ बीस के बटे में हम क्या मान लेंगे? एक। अब क्या कर देंगे? तिरछी गुणा। तो ग्यारह एक्स की किसमें होगी गुणा हमारी? एक में होगी तो ग्यारह एक्स। दो सौ की हमारे मल्टीप्लाई किसमें होगी? दो सौ बीस में। तो दो सौ गुणा दो सौ बीस। अब क्या हुआ? एक्स ऐसे ही, दो सौ गुणा दो सौ बीस भी ऐसे ही। ये ग्यारह जो हमारा मल्टीप्लाई में कहाँ आ जाएगा? बटे में आ जाएगा। अब ग्यारह से हमारे दो सौ बीस कितने बार में कटेगा? ग्यारह दूनी ये बीस बार में कटेगा। तो x बराबर, अब 200 की किसमें होगी गुणा? 20 में होगी। तो हमारी कितना आ जाएगा? 200 की जब दो में होगी तो 400 एक ज़ीरो हमारा ये, यानी कि वह जो हमारी जो राशि है वो हमारी कितनी है? 4000 है। वो हमारी राशि कितनी है? 4000 है। मगर उससे इसी राशि का कितना निकालने के लिए कहा गया था? तीन सही एक बटा दो प्रतिशत। तो हमें यही यही बताना सही उत्तर क्या है, यानी कि इस राशि का हमें कितना निकालना है? तीन सही एक बटा दो प्रतिशत। तो हम क्या करेंगे? चार हजार का तीन सही एक बटा दो प्रतिशत निकालेंगे। तो ये चार हजार तो ऐसे ही का की जगह क्या आ जाएगा हमारा? का की जगह आ जाएगा गुणा। अब इसे हम क्या करेंगे? सरल भिन्न में इसे हम बदल लेंगे। तो ये ये हमारा क्या होगा? दो तिया छः, छः और एक सात, साठ, सात बटे दो। अब ये जो प्रतिशत है, प्रतिशत जब हमारा हटेगा तो इसके बटे में क्या आ जाएगा? सौ आ जाएगा। अब ये जो दो जीरो से दो जीरो हमारे कट जाएँगे, दो से हम हमारे चालीस कितने का में जाए? बीस बार में। बीस की जब सात में होगी हम मल्टीप्लाई तो कितना आ जाएगा? एक सौ चालीस। तो हमारा आंसर क्या होगा? एक सौ चालीस। यानी कि वो जो राशि x है उसका तीन सही एक बटा दो प्रतिशत हमारा कितना होगा? एक सौ चालीस। और वह राशि है क्या हमारी? चार हजार है। तो हमने चार हजार का क्या क्या निकाला? तीन सही एक बटा दो प्रतिशत, और वो हमारे क्या आया? एक सौ चालीस। तो जो क्वेश्चन नंबर इलेवन है, इसका जो ऑप्शन नंबर बी है, वो हमारा क्या हुआ? Right answer. Question number twelve, question number twelve क्या है? किसी विद्यालय में 600 विद्यार्थी हैं, जिनमें से बहत्तर परसेंट हिंदू, सोलह परसेंट मुसलमान, तीन परसेंट सिख और शेष क्या हमारे ईसाई हैं। तो ईसाइयों की संख्या हमें बतानी है कितनी होगी, और ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो पहले हम निकालेंगे ईसाइयों का प्रतिशत कितना है। ईसाइयों का प्रतिशत यानी कि प्रतिशत में ईसाई हमारे कितने हैं। तो हम मान ले रहे हैं कि टोटल हमारे कितने हैं, सौ परसेंट है। अब हमें क्या निकालने हैं ईसाई, तो सौ परसेंट में से हम ये हिंदू जितने हैं और मुसलमान जितने हैं और सिख जितने हैं, इन्हें जोड़ के सौ में से हम क्या कर देंगे, घटा देंगे। तो हमारे वो क्या आ जाएंगे, ईसाइयों का प्रतिशत आ जा, प्रतिशत आ जाएगा। तो सौ प्रतिशत हम हमारा ऐसे ही, इसमें हम क्या करेंगे, बहत्तर परसेंट प्लस सोलह परसेंट प्लस तीन परसेंट। बहत्तर परसेंट हिंदू हैं, सोलह परसेंट क्या क्या हमारे मुसलमान विद्यार्थी हैं, तीन परसेंट सिख विद्यार्थी। इन तीनों को हम जोड़ के सौ में से घटा देंगे तो वो वो हमारे क्या आ जाएगा, ईसाइयों का प्रतिशत आ जाएगा। हमने ये माना है कि जो चारों धर्म के कुल विद्यार्थी कितने हैं, सौ प्रतिशत हैं, और ये जो तीन धर्मों के विद्यार्थियों का जो प्रतिशत दिया है उन्हें जोड़ के हम सौ में से घटा देंगे, फिर वो हम वो हमारे क्या आ जाएगा, ईसाइयों का प्रतिशत। तो सौ तो यह ऐसे ही हमारा, अब सोलह और तीन कितना, उन्नीस, सोलह और तीन उन्नीस, और बहत्तर और उन्नीस कितना होगा, नौ दो ग्यारह का एक, इक्यानवे होगा हमारा। तो सौ में से जब इक्यानवे जाएगा तो हमारा कितना आएगा, नौ प्रतिशत, यानी कि ईसाई कितनी हमारी नौ प्रतिशत हैं। तो ईसाइयों की संख्या क्या होगी, हमसे क्या पूछिए, ईसाइयों की संख्या। कुल विद्यार्थी कितने हैं हमारे, 600 हैं। अगर हम 600 का कितना ने, कितना निकालें, नौ प्रतिशत, तो वो वो हमारे क्या आ जाएंगे, ईसाई आ जाएंगे। अगर हमसे पूछा होता है हिंदू कितने हैं तो हम 600 का कितना करते, बहत्तर प्रतिशत। ऐसे ही हमसे क्या पूछा, ईसाइयों की संख्या पूछनी है, पूछिए तो कुल विद्यार्थी 600 हैं और ईसाइयों का प्रतिशत कितना है, नौ है। तो हम क्या करेंगे, 600 का कितना प्रतिशत निकालेंगे, नौ प्रतिशत। तो 600 ऐसे ही का की जगह आ जाएगा गुणा, ये 9 ऐसे ही। अब ये प्रतिशत हटेगा तो बटे में क्या आ जाएगा, 100 आ जाएगा। प्रतिशत हटाते हैं तो हमेशा बटे में 100 आता और प्रतिशत लाते हैं तो हमेशा 100 से हम क्या करते हैं, गुणा करते हैं। अब ये दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे, नौ की छः में गुणा होगी तो कितना आ जाएगा, चौवन। यानी कि 600 विद्यार्थी में से ईसाई हमारे कितने हैं, चौवन हैं। तो क्वेश्चन नंबर ये जो ट्वेल्व है इसका ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या होगा, राइट आंसर।